आज हम लोग डिस्कस करेंगे 28 फरवरी के ICAR TECHNICIAN EXAM का examanalysis की क्या क्या पेपर आया, कैसा पेपर आया, कितने सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आए हैं। तो आज हम लोग देखेंगे जीके का और साइंस का और सोशल साइंस के क्वेश्चन कौन कौन से आए हैं। जो आईसीआर का टेक्नीशियन का एग्जाम है ये टेंथ बेस्ड पे है और ये इसका जो सिलेबस है इसमें सौ क्वेश्चन आते हैं, जिसमें जीके का पच्चीस क्वेश्चन है, मैथ का पच्चीस क्वेश्चन है, साइंस का पच्चीस क्वेश्चन है और सोशल साइंस के पच्चीस क्वेश्चन है। टोटल है जो सौ क्वेश्चन आते हैं जो डेढ़ घंटे में करना होता है। इसमें निगेटिव मार्किंग zero point two five है। तो अब हम लोग देखते हैं कि अट्ठाईस फरवरी का फर्स्ट शिफ्ट का कौन कौन से क्वेश्चन आए हैं। तो पहला क्वेश्चन हमारा है डेविस कप से रिलेटेड है कि डेविस कप के विजेता कौन रहा। तो डेविस कप के विजेता रसिया रहा, जो क्रोएशिया को हरा के विजेता बना। डेविस कप है जो टेनिस से रिलेटेड है। दूसरा क्वेश्चन है हमारा कि न्यूजीलैंड के कौन से प्लेयर ने दस विकेट लिए। तो ये न्यूजीलैंड के प्लेयर हैं एजाज पटेल, जो इंडिया के खिलाफ ही दस विकेट लिए हैं, जो इंडियन ओरिजिन के हैं। ये दस विकेट टेस्ट में लेने वाले तीसरे खिलाड़ी हैं। तो तीसरा क्वेश्चन है हमारा मॉडर्न हिस्ट्री से, जिसमें ये पूछा गया सब सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू हुआ। तो जो सविनय अवज्ञा आंदोलन है वो शुरू हुआ छह अप्रैल से। सविनय अवज्ञा आंदोलन था जो जो महात्मा गांधी ने बारह मार्च उन्नीस सौ तीस से शुरू किया था, जो साबरमती से डांडी के बीच चली थी। साबरमती से डांडी के बीच चली थी। इसमें उन्होंने तीन सौ पचासी किलोमीटर के पूरी डिस्टेंस कवर किया था और इसमें अठहत्तर व्यक्ति थे। ये हमारा अगला क्वेश्चन भी है कि ये पूछा गया था कि दा, दांडी मार्च में कितने अनुयायियों ने पैदल मार्च किया, जो कि है अठहत्तर। और ये भी पूछा जा सकता है कि किसी एग्जाम में कि ये कितने किलोमीटर की ये जर्नी थी, तो ये थी तीन सौ पचासी किलोमीटर की। पांचवा क्वेश्चन है हमारा कि फिक्की के अध्यक्ष कौन है। पांचवा क्वेश्चन है हमारा कि फिक्की के अध्यक्ष कौन है। जो ये ये हमारा जो 2021 के हैं, दिसंबर का है, ज्यादातर क्वेश्चन दिसंबर से आए हैं, जून से, जून 2021 से ले, लेकर 2022 तक, तो जनवरी 2022 तक। तो इसमें फिक्की के अध्यक्ष पूछा गया, फिक्की के अध्यक्ष हैं संजीव मेहता। फिक्की की जो स्थापना हुई थी वो उन्नीस सौ सत्ताईस में हुई थी। अब हम लोग देखते हैं छठा क्वेश्चन। छठा क्वेश्चन है जो करंट से रिलेटेड है। इसमें पूछा गया है कि 2024 तक भारत कितने परमाणु रिएक्टर का निर्माण करेगा। तो इसमें 2024, 2024 तक भारत है जो नौ परमाणु रिएक्टर का निर्माण करेगा, जो कि डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो मंत्री हैं डीओपीटी को, उन्होंने बोला था कि 2024 तक 9000 मेगावाट का भारत न्यूक्लियर प्रोडक्शन करेगा, जिसमें कि नौ परमाणु रिएक्टर से होगा। हमारा सातवां क्वेश्चन है, ये इसी से रिलेटेड है कि फर्स्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट कौन था। तो फर्स्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट हमारा था तारापुर, महाराष्ट्र, ये कि जो यूएसए की सहायता से बनाया गया था। आठवां क्वेश्चन है हमारा जो कि बायोलॉजी से, इसमें यह पूछा गया है कि मानव शरीर के किस अंग किस अंग में लसिका बनती है। तो मानव शरीर के ये अस्थि मज्जा में, जिसे बोन मैरो बोलते हैं, तो लसिका है जो बनती है बोन मैरो में। नौवां क्वेश्चन है हमारा नौवां क्वेश्चन है कि मिट्टी के तेल के अपवर्तनांक क्या होता है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है? तो मिट्टी के तेल का अपवर्तनांक होता है वन पॉइंट फोर फोर। और इसी से पूछा जा सकता है कि पानी का अपवर्तनांक क्या है, तो पानी का अपवर्तनांक है वन पॉइंट थ्री थ्री। दसवां क्वेश्चन है हमारा कि नागा हिल्स कहाँ पर स्थित है? तो नागा हिल्स है जो पूर्वांचल की पहाड़ियों में है, इसे बोला जाता है ईस्टर्न माउंटेन, जो कि नॉर्थ ईस्ट में है। हमारे ग्यारहवां क्वेश्चन है कि भारत में पहला फूड म्यूजियम कहाँ खोला गया? तो भारत में पहला फूड म्यूजियम है जो तमिलनाडु में के तंजावुर में खोला गया है। हमारा बारहवां क्वेश्चन है कि दल बदल किस अनुसूची से संबंधित है? ये पॉलिटी से क्वेश्चन है। तो जो दल बदल है ये दसवीं अनुसूची से है, जिसमें बावनवां संशोधन उन्नीस सौ पचासी में किया गया था कि एक पार्टी के लोग दूसरे पार्टी में कुछ कुछ दिन पे ही बदल लेते थे, इसी के लिए राजीव गांधी के शासन में ये लाया गया था दल बदल कानून, दसवीं अनुसूची बावनवा अमेंडमेंट 1985 में। तेरहवां क्वेश्चन है हमारा पंचायत से रिलेटेड। पंचायत से रिलेटेड हमेशा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं। तो पंचायत से संबंधित हमारा क्वेश्चन है, इसे इसमें असर्शन रीजन वाइज पूछा गया था। तो इसमें इसमें ये बताता हूँ क्या क्या इंपॉर्टेंट जो इसमें पूछा गया था कि कि पहला पंचायत जो कहाँ पे लागू हुआ था, जो पंचायत से रिलेटेड था, जो 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर में लागू हुआ था, जो बलवंत राय मेहता समिति को उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापित किया था, उनके अनुशंसा पे उस टाइम नेहरू ने इनका उद्घाटन किया था। ये जो भाग नौ में है और आर्टिकल 243 से 243 ए से ओ के बीच में है। अब हम देखते हैं कि इसमें साइंस से क्वेश्चन आया था, केमिस्ट्री से, जिसके सिलेबस में था कि केमिकल सबस्टांसेज भी इनका एक सिलेबस में था। तो सोडियम कार्बोनेट में क्या नहीं है, तो अब हम इसमें देख रहे हैं सोडियम कार्बोनेट का जो फॉर्मूला होता है N H C O three. आप अब इससे आप देख सकते हैं कि ऑप्शन में क्या इसमें नहीं था, सोडियम था, हाइड्रोजन था और ये कार्बोनेट है। तो हमारा पंद्रहवा क्वेश्चन है हेनसांग। हेनसांग से रिलेटेड है कि हेनसांग ने बौद्ध शिक्षा कहाँ प्राप्त की थी। तो हेनसांग था जो छठवीं शताब्दी में भारत की यात्रा पे आया था और ये चाइना से भारत की यात्रा पे आया था। तो इन्होंने नालंदा विश्वविद्यालय में अपनी शिक्षा प्राप्त किया था, वो कि महायान से रिलेटेड था। तो जो नालंदा विश्वविद्यालय था इसकी स्थापना 454 एडी में कुमारगुप्त के द्वारा किया गया था। कुमारगुप्त के द्वारा इसकी स्थापना किया गया था और इसको जो बर्बाद किया था या डिस्ट्रॉय किया गया था वो किया गया था बख्तियार खिलजी के द्वारा 1203 में। तो ठीक है, इसमें ये पूछा गया था हेनसांग ने बौद्ध शिक्षा कहाँ प्राप्त की। हेनसांग ने बौद्ध शिक्षा नालंदा विश्वविद्यालय से प्राप्त की। ये न, ये हेनसांग थे जो चीन से थे, चीन से भारत की यात्रा पे आए थे। सोलहवां क्वेश्चन है हमारा, संविधान संविधान निर्माण समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो इसमें जो सात कमेटियां थी जिसमें पूछा गया था कि संघ में संघ के अध्यक्ष नेहरू थे, जो ध्वज समिति के थे, जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, जे बी कृपलानी थे। तो इसमें ऑप्शन देख के इसमें हटाना था क्वेश्चन। क्वेश्चन तो पूरा में हमें नहीं मिल पाया। तो हम सत्रहवां क्वेश्चन देखते हैं, पूर्वोत्तर के किस राज्य में वन की कमी हुई है? यह है जो हमारा जो अभी फॉरेस्ट रिपोर्ट आई थी उससे रिलेटेड क्वेश्चन है। तो पूर्वोत्तर के किस राज्य में वन की कमी हुई है? तो उसमें अरुणाचल और मिजोरम में वन की कमी हुई है। तो जो फॉरेस्ट रिपोर्ट आई थी उसके अनुसार सबसे ज्यादा वन है जो मध्य प्रदेश में है, और सबसे ज्यादा वृद्धि हुई है वो हुई है कर्नाटका में, और जो सबसे ज्यादा कमी हुई है वो अरुणाचल में हुई है। और अठारहवां क्वेश्चन करंट रिलेटेड था कि 2021 में मेंस हॉकी 2021 के men's hockey junior world cup का विजेता कौन था? तो ये इसका विजेता अर्जेंटीना था, जो जर्मनी को हराकर ये जीता। इस ये, ये जो खेल हुआ था ये उड़ीसा में हुआ था। उन्नीसवां क्वेश्चन है हमारा, सबसे बड़ा भाषा परिवार कौन सा है? तो इसमें भारत, भारत यूरोपियन भाषा परिवार है जो सबसे बड़ा भाषा परिवार है, जो इंडिया में नॉर्थ वेस्टर्न साइड में है, जो हरियाणा, पंजाब, जे एंड के उससे वहां तक के पूरे एरिया में जो यूरोप भारतीय यूरोपियन भाषा परिवार रहते हैं। और चौथा बीसवां क्वेश्चन हमारा पूछा गया है कि ये कोरबा क्या है? तो कोरबा के इसमें फुल फॉर्म है common object request broker architecture. ठीक है, अब हम लोग देखते हैं, एक बार आप लोग फिर से देख लीजिए क्या क्या मैं एक बार दिखा देता हूं इसका कि पहला क्वेश्चन से कि डेविस कप के विजेता कौन है, न्यूजीलैंड के कौन से प्लेयर ने दस विकेट लिया है, फिर सविनय अवज्ञा आंदोलन से रिलेटेड है, फिर पूछा गया फीकी के अध्यक्ष कौन है, फिर कितने परमाणु रिएक्टर कब तक बन जाएंगे, फिर फर्स्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट कौन सा था, मानव शरीर के किस अंग में लसिका बनता है जो कि बोन मैरो में बनता है, मिट्टी के तेल के अपवर्तनांक क्या होता है वन पॉइंट फोर फोर होता है, नागा हिल्स कहाँ पाए जाते हैं, ये ईस्टर्न माउंटेन में पाए जाते हैं, भारत में प्रथम फूड म्यूजियम कहाँ कहाँ खुला था, तंजावुर में खुला था, पंचायत से संबंधित क्वेश्चन था। फिर चौदहवां क्वेश्चन था सोडियम कार्बोनेट में क्या नहीं है, यानी इसका जो फॉर्मूला होता है N H C O three होता है। हेनसांग ने बौद्ध शिक्षा कहाँ प्राप्त की थी। फिर पूर्वोत्तर के किस राज्य में ये जो वन की कमी हुई है, ये क्वेश्चन था। फिर 2021 में men's hockey junior world cup का विजेता कौन था, इसका विजेता अर्जेंटीना था जो जर्मनी को हरा कर बना था। सबसे बड़ा भाषा परिवार कौन था, सबसे बड़ा भाषा परिवार था भारतीय यूरोपियन भाषा परिवार। और बीसवां क्वेश्चन था हमारा CORBA, common object request broker architecture. अब हम लोग देखते हैं कि क्या इक्कीसवां क्वेश्चन, इक्कीसवां क्वेश्चन डिस्कस करते हैं हम। तो इक्कीसवां क्वेश्चन हमारा है कि निवारक निरोध किस अनुच्छेद से संबंधित है। तो जो निवारक निरोध है ये पॉलिटी से क्वेश्चन है, ये आर्टिकल 22 से रिलेटेड है, जिसमें कि यदि किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जाता है तो उसमें उसके 24 घंटे के अंदर उनको मजिस्ट्रेट के पास प्रस्तुत किया जाता है, जिसमें कि उनके आने और जाने का समय, उनसे वकीलों का जो जो इसमें आर्टिकल 22 में दिया हुआ है, तो निवारक निरोध है जो आर्टिकल 22 से संबंधित है। अब इसमें पूछा गया द्रविड़ मंदिर शैली के बारे में, तो द्रविड़ मंदिर शैली है जो दक्षिण भारत में है, जिसमें कि इसमें आयताकार और वर्गाकार होते हैं। तो हम लोग देखते हैं कि द्रविड़ मंदिर शैली है जो भारत में जो मंदिर शैली की तीन श्रेणियां हैं, जो द्रविड़ मंदिर शैली है, नागर श्रेणी है, बेसर है। तो जो नागर है जो उत्तर भारत में है, अब बेसर शैली है जो बेसर शैली है जो यह हम लोग क्या है, कृष्णा तक पाया जाता है, मालवा से लेके मालवा के आगे तक के। तो इसमें है कि विमाना, विमाना है जो साउथ इंडियन का टेम्पल आर्किटेक्चर का एक भाग होता है। अब हम लोग तेईसवां क्वेश्चन देखते हैं। तेईसवां क्वेश्चन पूछा गया है कि chairman of national development council, राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन, कौन होता है। तो इसमें वैसे राष्ट्रीय डेवलपमेंट काउंसिल का हमेशा अध्यक्ष पीएम होता है, लेकिन इसमें पूछा गया था दसवां, दसवां five, fifth five year plan में इसके अध्यक्ष कौन थे, तो इसके अध्यक्ष थे अटल बिहारी वाजपेयी। चौबीसवां क्वेश्चन है कि इसमें पूछा गया था कि ये स्टेटमेंट था वन टू थ्री फोर में, तो इसमें कौन सा नृत्य दक्षिण भारत से संबंधित नहीं है, जिसमें कथक था जो कथक उत्तर भारत से उत्तर प्रदेश से रिलेटेड है, जैसे कुचिपुड़ी है जो आंध्र प्रदेश से हो गया, मोहिनीअट्टम केरल से हो गया। उसी प्रकार पूछा गया था कथक किससे संबंधित है, तो कथक उत्तर प्रदेश से संबंधित है। हमारा पच्चीसवां क्वेश्चन है, जो पच्चीसवां क्वेश्चन पूछा महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के पिछड़े वर्ग के लोगों को बीच को लेकर जो विवाद था वो सांप्रदायिक समस्या के बारे में, जिसमें ये था कि जो दलित वर्ग को कितने सीट मिलना चाहिए, जिसमें कि इकहत्तर सीट उनके अलग से अलग से दिया जा रहा था, जो कि मैकडोनल्ड का जो ब्रिटिश प्रधानमंत्री था उनके द्वारा जो डील हुई थी। लेकिन गांधी जी के गांधी जी ने इनसे अनशन शुरू कर दिया। उसके बाद पूना समझौता हुआ एरोड़ा जेल में चौबीस सितंबर दो हजार उन्नीस सौ बत्तीस को, तो इसमें इकहत्तर की जगह फिर एक सौ अड़तालीस सीट दिया गया और साधारण वर्ग में ही इनको दिया गया। अब हम देखते हैं कि छब्बीसवां क्वेश्चन है, सिंधु नदी जल समझौता कब हुआ था। सिंधु नदी जल समझौता हुआ था उन्नीस सितंबर उन्नीस सौ साठ को जवाहरलाल नेहरू और जनरल अयूब खान के बीच में, कि जिसमें जो सिंधु नदियां हैं, ब्यास है, सतलज है, इनका कितना पानी किसके भारत के भारत के कितने मिलेंगे और पाकिस्तान को कितने मिलेंगे, ये डील हुई थी, जिसमें वर्ल्ड बैंक के द्वारा समझौता किया गया था। तो सत्ताईसवां क्वेश्चन है हमारा, राज्यसभा के सदस्य की न्यूनतम आयु क्या होती है। राज्यसभा के सदस्य के आपको बनने के लिए तीस वर्ष के उम्र चाहिए और जिनकी कार्यकाल छह वर्ष का होता है। राज्यसभा है जो कभी विघटन नहीं होता है, लेकिन प्रत्येक दो वर्ष में प्रत्येक दो वर्ष में प्रत्येक दो वर्ष में एक तिहाई मेंबर इसके सेवानिवृत्त इससे रिटायर होते हैं। तो अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, खिलाफत आंदोलन कब हुआ था। खिलाफत आंदोलन उन्नीस मार्च उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था। तो हम लोग देखें कि आईसीआर का जो एग्जाम हुआ था उसमें मॉडरेट मॉडरेट क्वेश्चन था कि जैसे पॉलिटी का, जिसमें इसमें हार्ड क्वेश्चन था जो साइंस से ही था, जो हार्ड क्वेश्चन था। तो आज के लिए हम लोग देखते हैं कि इसमें क्या-क्या रहा, एक बार कि क्या-क्या आप लोग एक बार फिर से देख लें। तो थैंक यू वेरी मच।